हेलो नमस्कार मेंना नाम हेवडाश राप सभी का हमारे चैनल पर दोस्तों स्वागत है पिछले कुछ दिनों से लगाता है मैं एश्यकप वीडियो जो आ रहा था लेकिन अब मुझे लगता है कि विराम देने का वक्त आ गया है क्योंकि फैसला लगबग में हो चुका है कि इ एक से बात नहीं कर रहा है जैशा से बात नहीं कर रहा है इसे थोड़ी हल निकलेगा लेकिन एस से सॉलीशन निकला है और बहुत बड़ा सॉलीशन निकला है आपको बता दे कि new चैनलों पर इंटर्व्यू देने से पहले नजम सेठी यूए गए थे वहाँ पे एसी सी के किम जी कुछ ऐसे करके है उनका नाम उनसे बातचीत हुई तो बातचीत का कुछ हल नहीं निकला समस्या नहीं निकला इसके बाद वार्निंग दे दिया नजम सेठी ने का भया अगर आप जो है निट्रेल वैन्यू पर आप चाहते कि पूरा का पूरा एशिया कब करवाएंग तो ये तो बिल्कुल कता ही नहीं होने वाला है तब तो पाकिस्तान नहीं खेलेगा आप हमसे होस्टिंग राइट चीनेंग और आप चाहेंगे कि पाकिस्तान में एशिया कब नहीं हो ऐसा मैं होने नहीं दूंगा जैसे ही नजम सेठी ने ये बयान बाजी किया था बहुत सारे लोग बोलने लगे कि यार इसकी इतनी यौकाद पाकिस्तान कितनी यौकाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इतना कब से उचलने लगा भाई हक की बात है वह अपना हक मांग रहा है उसी जगह पे अगर हमारी टीम इंडिया होती हमारी बी सी सी आई होती हम तो बोलते हैं को आग लगा के रख दो ऐसी ऐसी बाते हुने लगती है ना तो पाकिस्तान किर्केट बोर्ड जो कर रहा है और जो बयानबाजी हुआ है वह अपना हक के लिए माग रहा है और अपना हक क्रिकेट मोडल दिया गया था उसको श्रुलंका बोर्ड और बंगलादेश क्रिकेट बोर्ड ने एक्सेप्ट कर लिया है उन्होंने बोला है कि जो शुरुवाती के बंगलादेश क्रिकेट बोर्ड ये भी दोनों जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का पूरा का पूरा समर्थन दे रहा है इससे पहले श्रिलंका बोर्ड पूरा का पूरा बीसी सी आई को सपोर्ट कर रहा था और बीसी सी आई के आगे पीछे था क्योंकि इस समय श्रिलंका cricket board जो है वो financial issue से काफी जादा जूज रहा है तो ऐसे में लगा एक भाई इंडिया के खिलाप नहीं जा सकता है अगर इंडिया खिलाप जाएंगे तो हम तो गए लेकिन थोड़ा सा बैक बॉर्ण मतलब रीड की हड़ी है श्रिलंका बॉर्ड में भी उन्होंने भी खिलाप जाके इनों बोलाई कि देखिए इनका जो मांग है वो जाइज है यह जाइज मांग कर रहा है अपना ऐसा नहीं है कि रंगदारी कर रहा हो या फिर दादा गिरी दिखा रहो सई जाए इनके बागा तो अब यह खबर आ रही है कि जो नीट्रल जो वेन्यू खोजा जा रहा जो कि मेरा कलेजा ठंडा हो जाएगा ऐसा लोगों नजम सेठी का क्याना मेरा कलेजा ठंडा हो जाएगा ताकि एक मैज जो पाकिस्तान वाला है वो हम लोग देख ले हमारे फैंस देख ले हमारे दर्शक देख ले क्योंकि अगर आप वहां से एशिया का अगर लेके चले जाओगे ना तो चेंपिन स्टॉफी करवाने से भी हम रह जाएंगे क्योंकि फिर यही बहान आ जाएगा हमारी सरकार वनुमती नहीं दे रही है बला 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 तो नजम से यह बात बहुत अच्छे तरीके से जानते थे इसी वज़े से उन्होंने शुरुवाती के चार मैच यह है तो भहिया बी सी सी आई के अगेंस जो वार था ना जो चल रहा था ना वो नजम सेठी सहब जीत गए हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट जीत गए हैं और आपको भी पता है कि अगर पाकिस्तान वल्लकप खिलने के लिए नहीं आएगा ना तो हम दर्शकों का ही तो न नुकसान है यार रेविन्यू के मामले में तो नुकसान होगा ही होगा जाहर तोर पे होगा लेकिन नजम से ठी अड़ गये थे और दाद देनी पड़ेगी इस बंदे को कि मतलब बी सी सी आई से लड़ने की हिमाकत रखता है यह वरना आज की टाइम में बी सी सी के सामने अगे रखा है और अपनी बात रखी अपना हक मांगा है और शायद अपना हक पे जो है अब यह काम भी हो गया लगबग में सफल भी हो गया है कि जो चीज़ें मांग रहे थे वो मिल भी जाएगा तो यह है खबर एशिया कप को लेके जो कि हम दे रहे हैं और आगे जो भी अपडेट आएगा ओफिशिली आधिकारिक तोर पे जो भी होगा सारे अपडेट जो हैं आपको देते रहेंगे इस वीडियो में बस इतना है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, धन्यवादि